हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब हिंदू धर्ब में आस्था रखने वाले लोग सूर ग्रहन से पहले की वक्त को सूतक काल मानते हैं इस दौरान पूजा घर और मंदिरों के पट बंद रखते हैं साल 2020 का पहला सूर ग्रहन रविवार को लगने जा रहा है और उसके पहले सूतक का अलारम हो चुका है जिसके चलते हैं मंदिरों के पट बंद किया रहा है हम खड़े हैं इस वक्त मन कामिश्वर मंदिर में जहां आप देख सकते हैं यह मंदीर के पट को बंद कर रहे हैं को रोना काल में पहले से ही यहां पर बहुत सारी त्यारियां है जिसके चलते हैं मंदिर जो गर्भ ग्रह हैं वहां प्रवेस नहीं है जो उसे धालू है भकत हैं और अभी अभी म्हों बंद करके बहन जी क्या तैयारियां हैं जी चुकि यह सूरेगरान इस वर्ष का प्रत्य हमें बसे पांच जून से 5 जुलाई के पीश में तीन गढ़ाना है आ रहे थे पर हैं प्रण एक भारत में नहीं दर्श है था दो एक तो यह सूरेगरान एक चंद्र गढ़ान तो सूर लग जाता है बारा घंटे पहले और चंद ग्रहन में नो घंटे पूर बलगता है तो उसके अनुसार अभी अधिस्ट हम लों ने मंदिर बंद किये हैं और कल में तीन बच के चवालिस मिट पे हम लोग गेट को दुबारा से खोलेंगे और सारे भक्तों शुर्दालों से अनुद रहेगा कि जो ग्रहन काल है जो दस से तीन की बीच का पड़ेगा उसमें भारी या गरिस्ट या भूजन जब हम लोग करते हैं उसको ना करें पाट पूजन जब या गरुमंद्र या जो भी आप लोगों के जब हैं उनको करें कोई भी गरंथ उसका अध्यन कर सकते हैं हवन कर सकते हैं इन सब चीजों को करेंगे तो मुझे लगता है जो करोना की महामारी उसके लिए मिश्वर से प्रात्ना कर सकते हैं चुकि सूर दियो इस बार व हमारी पहले से ही चल रही है तो थोड़ा सा ये अच्छा ग्रहणा नहीं है तो जितने भी धार्मिक संसान है वो तो बंद रहते हैं तो आप सारे लोगों से नोद रहेगा कि अपने घर पे अपने जो पूजन साना आपको बनाओगा उस पर जब करें पूजन करें तो क्योंकि ग्रहण के चलते सूतक लगा हुआ है और शास्त्रों में सूतक काल को अशुब माना जाता है सभी मंदिरों के कपाट बंद कर दिये गए हैं हाँ ये जरूर कहा गया है कि आप अगर पूजा पाट करना चाहें यग करना चाहें तो अपने घर में कीजे ये 6 तस अधार में किस्खलों को बंद करना पड़ा लेकिन हिंदू धर्म की अगर हम बात करें तो मानेता यह है कि ग्रहण से पहले सूतक लग जाता है जितनी देर ग्रहण चलता है उतनी देर सूतक लगा रहता है और ग्रहण के खत्म होने के साथ सूतक खत्म होता है झाल झाल